जेमेंस परिक्षा में हुई धानली के मामले में सीविया दिल्ली ने निजिस संस्था और उसके निदेशों को खिलाफ मामला तरसक्या था इस प्रकरन में साथ आरोपी गिरफतार किये जा चुके है सोमवार को इस केस में नापुर से संबन्दित कुछ कोचिंग इंसिट्यूट पर चापे मारी की गई बताया चाता है कि दिल्ली सियाई टीम ने सानिय लोगों की मदद से यहाँ चापे मारी करकी दस्तावी इस सब के है ग्यात हो कि लगबग दो सब्ता पहले CBI ने जेए मेंस परिशा में चल रही धानली का भांडा फोड किया था इस केस में CBI ने एफिनिटी एजुकेशन प्राइविट लिमिटेड और उसके निदेश को द्वारा कथी थेरा फेरी का मामला दर्स किया था दूसरे ही दिन CBI ने दिल्ली, NCR, इंदौर, पुनी, चमशेदपूर और बैंगलोरुस सहित उन्न स्थानों पर चापे मारी की थी साथ ही एफिनिटी एजुकेशन के संचालक सिधाद कृष्णा, विश्वं भरत्रिपाटी, करमचारी रितिक सीह, अंज्यूम दावुदानी, अनिमेश कमार, अजिंके नरहरी पाटल और रंजी सीह ठाकुर को गिरफतार किया गया था बताया जाता है कि आरोपियों से पूछताज के दौरान नागपूर के भी कुछ कनेक्शन पता चले नागपूर के भी कुछ कोचिंग के संचालकों ने आरोपियों के साथ साथ गाट करकी अपनी चातर की परिक्षा में सटिंग करवाई थी एफिनिटी ने बड़े ही शातर धंग से यकी एल रचाया था परिक्षा देने वाले कैंडिडेट के वल पेपर सॉल्फ करने का नाटक करता था असल में उसकी आईडी और पासवर्ड लेकर कोई और ही परिक्षा देता था ज्यादा स्कोर करने से देश की नामी नाशनल इंस्ट्यूट अफ टेक्नलोजी में आसानी से प्रवेश दिलवाने के लिए यहिरा फीरी होती थी इसमें नाखपुर के कोचिंग क्लासेस के संचालकों ने भी अपने कैंडिडेट की सेटिंग करवाई थी एक उम्मेदवार से 10 से 12 लाख रुपे का लेंडिन होने की जानकारी मिली है सुत्रो का दावा है कि CBI की टीम ने पास स्थानों से कुछ दस्तावी सब किये है कैमरा पोसन अखलेश भारेदवाज के साथ दिशाहटवार बीसे न्यूस नाखपुर